नमस्कार किसान भाइयों, देशी murgi पालन में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम Poultry feed किस तरह से बनाना है इसके बारे में बातचीत करेंगे और हम दो मशीन के बारे में बातचीत करेंगे। एक मशीन की प्राइस है थर्टी थाउजेंड और दूसरे मशीन की प्राइस है एक लाख। तो अपने घर पर ही कम से कम इन्वेस्टमेंट, जैसे कि मैंने बोला तीस हज़ार और एक लाख, ये दो मशीन अलग अलग इसलिए है कि हमें किस तरह का फीड हमें बनाना है, इसके ऊपर हमें यह मशीन परचेस करना पड़ेगा। फीड दो टाइप से हम बना सकते हैं। एक तो पहला Poultry feed है जिसमें हम मेश कहते हैं। इसमें खाली आपको Poultry feed में जो इंग्रेडिएंट लगते हैं वो सभी एक जगह करने हैं और उसे ग्राइंड करना है, तो इससे मेश फीड तैयार होता है जिसे दाना भी हम बोलेंगे। और दूसरा जो होता है पेलेट या क्रम फीड। आप सभी को पता है कि Poultry feed जो रेडीमेड आता है वह क्रम टाइप में आता है जिसमें दाने थोड़े ठीक ठाक होते हैं। और दूसरा एक रहता है उससे भी बड़ा पेलेट जिसे हम बोलते हैं, जब अंडा देने वाली murgi या हमारी फिनिशर murgi है इसके लिए हम यह पेलेट टाइप का फीड देते हैं। तो इसलिए दो अलग-अलग मशीन लगती है। पहला जो मेश फीड बोला इसके लिए हमें सिर्फ तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट लगेगा, लेकिन दूसरा जो है जिस अगर हमें क्रम बनाने हैं या पेलेट बनाना है तो इसके लिए कम से कम एक लाख का यूनिट हमें लगेगा। आप सभी को मैं Poultry feed के लिए कौन से इंग्रेडिएंट लगते हैं इसका लिस्ट भी इसी वीडियो में आगे आप देखते रहेंगे तो लिंक भी मिलेगा आपको कौन से कौन से इंग्रेडिएंट। अब मैं बता देता हूँ आपको। इसमें फीड बनाने के लिए आपको जो इंग्रेडिएंट लगते हैं इसमें सबसे पहला इंग्रेडिएंट है मक्का, उसके बाद ज्वार, बाजरा, गेहूँ, चावल के दाने, सोया डीओसी और उसी तरह rice polish, DORB, fish meal, mineral mixture, यह सब इंग्रेडिएंट आपको लेने पड़ते हैं। आपको अगर अपने घर पर ही फीड बनाना है, मशीन इंस्टॉल करना है तो इसके लिए आप हमारी कंसल्टेंसी ले सकते हैं जिसमें मशीन कहाँ से परचेस करना है और मेन फीड फार्मूला जो है कि किस कौन से कौन से इंग्रेडिएंट और कितनी मात्रा में लेना है, यह सब जानकारी आपको उसमें मिलेगी। Poultry feed घर पर बनाने की बात इसलिए हम कर सकते हैं क्योंकि हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन जो है Poultry feed के रेट जो है इंक्रीज़ होते जा रहे हैं और ऐसे समय में अगर हम घर पे ही Poultry feed बनाते हैं तो पर केजी तकरीबन पाँच रुपये से लेकर दस रुपये तक का खर्च जो है हम Poultry feed का कम कर सकते हैं। और मुझे लगता है यह बहुत ही अच्छी बात है। और वो भी अगर कम इन्वेस्टमेंट में, जैसे कि मैंने बोला आपको इनिशियल इन्वेस्टमेंट अगर आप मेश फीड बनाना चाहते हैं तो only thirty to thirty five thousand तक का मशीन आपको लगेगा जिसे Pulverizer बोलते हैं। और इस तरह का मशीन लेके हम Poultry feed बना सकते हैं और हमारे पास जो देशी मुर्गियां हैं उनके लिए एक अच्छा फीड हम अपने घर पे ही बना के फीड कॉस्टिंग जो है यह बहुत सारा कॉस्टिंग हम कर सकते हैं। और जैसे कि दूसरा मशीन मैंने बोला कि जिसमें हम क्रम्स टाइप का फीड और पेलेट इस टाइप का फीड बना सकते हैं। यह हम तो अपनी देशी मुर्गियों को तो फीड खिला ही सकते हैं, अगर आप हमारे आसपास कोई Poultry farming कर रहा है तो उसे भी हम यह फीड अच्छे दाम में सेल कर सकते हैं, जिससे कि आपको अच्छा Profit भी मिल सकता है। और हमारे एरिया में हम एक अच्छी सर्विस भी जो हमारे किसान भाई Poultry farming कर रहे हैं उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आज हम यहीं पे रुकते हैं, धन्यवाद।